नमस्कार हमारे खाश्चों MP का रंड देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ प्रियाबिस्ट मद्द प्रदेश में मोहन राज शुरू होने के बाद से लगातार एक्षिन हो रहे हैं और अब घोटाले बाजों की खैर नहीं है क्योंकि अब जनता को बेवकूब बनाकर उनसे पैसे एठने वालों पर गाज किरने वाली है इतना ही नहीं मद्द प्रदेश की सियासत में एक बार फिर से उबाला गया है ओमा भारती के एक बयान से सियासी हल्चल तेज हो गई है और वो एक बार फिर से सुर्ख्यों में चाई हुई है वहीं दूसरी तरब बागेश्वर धाम वाले धीरेंद्र शास्तरी ने कुछ ऐसा बयान दिया जिसके बाद उनकी चर्चाएं भी होने लगी है तो क्या कुछ है पूरा मामला इसी को विस्तार से हमारे खाश शो में आपको बताते हैं मद्द प्रदेश की मोहन यादो सरकार एक्शन मोड में है सरकार ने घोटाले बाजों के खिलाब सक्त रुख अपना रखा है इसी कड़ी में ग्वालियर के चार पूर्व सरपंचो को एक महिने के लिए जिल भीजा जाएगा इन्होंने विकास कारियों के लिए दी गई राशी हडपली थी लिस्ट में तीन महिला सही चार पूर्व सरपंचो के नाम है चारों ने 27,95,000 रुपे का घोटाला किया था घोटाला उजागर होने के बाद इन्हें राशी सरकार खाते में जमा करने के लिए आकरी नोटिस दिया गया था जिसका इन्होंने पालन नहीं किया पूर्व सरपंचो को नोटिस देते हुए राशी वापस करने का आदेश दिया गया था लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया इसके बाद जेल भेजने के आखरी नोटिस पर भी इन्होंने पैसा वापस नहीं किया यही बज़ो है कि जिला पंचायत CEO विनोध कुमार सिंग ने इन चारों के जेल आदेश जारी कर दिया है जिनके खिलाब कारवाई की गई है उन पूर्व सरपंचों में करईया ग्राम पंचायत की पूर्व सरपंच गुड़ी बाथम इटवा ग्राम पंचायत की रामश्री हर्शी ग्राम पंचायत की गुड़ी देवी और बारलो के मुन्ना लाल आदीवासी शामिल है इस साल ग्वालियर जिले में पचास से जादा पूर्व सरपंचों के लिए जेल आदेश जारी हुए है तो वहीं दूसरी तरब मद्प्रदेश की पूर्व मुख्यमंतरी ओमा भारती सीहोर पहुची और उन्होंने पहुचते ही पहल का मचा दिया दरसल उन्होंने शहर के प्राचीन गनेश मंदर में पूजा आर्चना की इस दौरान मीडिया से चर्चा करते हुए बीजेपी की फायर ब्रांड नेतरी ओमा भारती ने पूर्वसियम शिवराज सिंग चोहान के बयानों को लेकर दो टुक कह दिया कि मैं उनकी प्रवक्ता नहीं हो इसका जवाब वही देंगे दरसल पांचवी बार प्रदेश का मोखे मंदरी नहीं बन पाने को लेकर शिवराज ने अपने बंगलवार को अपने निर्वाचन शेतर बुद्नी में बयान दिया था पूर्व सियम ने कहा कई बार रास्तिलक होते होते वनवास भी हो जाता है ऐसा किसी ना किसी उद्देश की पूर्ती के लिए होता है कोई बड़ा उद्देश होगा शिवराज ने ये भी जोड़ा की मेरी जिंदगी बेहन बेटियों और जनता जनार्दन के लिए है आँखों में आसू नहीं रहने दूँगा दिन रात काम करूँगा वहीं बीजेपी की फायव रांड नेत्री ने शाजापुर कलेक्टर किशोर कन्याल को हटाने पर मोख्य मंत्री मोहन यादों का अभिनंदन किया उमभारती ने कहा प्रशासनिक अधिकारी जनता और सरकार के सेवक है सेवक को सेवक की तरह ही बात करनी चाहिए गवर्मेंट सर्वेंट को किसी का अपुमान करने का अधिकार नहीं है आपको बता दी कि ट्रक ड्राइवर्स की हर्ताल के बीच शाजापुर के कलेक्टर कन्याल का एक वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आया था जिसमें वो हर्ताली ड्राइवर्स की एक मीटिंग के दोरान एक शक्स से बोल रहे थे कि तुम्हारी आउकात क्या है इसी मामले के तूल पकड़ने पर मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादो ने शाजापुर कलेक् की प्राड प्रतिष्ठा है मैं अठारो को पहुँच जाऊंगी भगवान राम को लेकर कहा कि वो मर्यादा के लिए आदर्श जीवन का उदाहरण है भारतिय संसक्रती और भारत की पहचान है इस दोरानी एक सवाल के जवाब में वीजपी की नेत्री ने कहा कि लोग में उतरनी की बात नहीं करूंगी अभी तो अयोध्या में मगन हूँ इससे पहले पूर्वो मुक्यमंत्री ने सिहोर की प्राचीन गडेश मंदिर में गरिशन कर पूज आर्चना की और प्रदेश की खुशाली सम्रदी की कामना की अगर बात करें धिरेंद्र शास्त्री की तो उनके बयान से भी सियासत को जोड कर देखा जा रहा है दरसल अयोध्या में 22 जन्वरी को भगवान राम की मूर्ती की प्राण प्रतिष्टा समारों में जाने माले कथा वाचक पंडित धिरेंद्र शास्त्री भी जा रहे हैं बागेश्वर धाम के पीठा दीश्वर ने की समस्त सनातनियों की सबसे बड़ी विजय है यह उत्सव दिपावली से बहुत जादा खास है निश्चित ही कोई अभागा होगा जिसको इस दिन का इंतजार ना हो हमको तो है राम भक्तों को है केवल भारतियों को नहीं दुनिया में रहने वाले भारत वाश्यों को इस दिन का बेसबरी से इंतजार है धीरेंद्र शास्त्री ने सभी लोगों से अपील किया है कि सभी इस दिन दिपावाली मनाए उत्सव का उत्सा बहुत है प्रेम अधिक होता है तो वाड़ी कम बोलती है आखी जादा बोलती है ठुमका लगाने को जी जाता है अयोध्या जी भी सास और प्राण की जरूरत है नाम उनके है शास्त्री ने कहा कि जातिवाद के लिए राम मंदर नहीं हो रहा शबरी का मंदर बन रहा है निशाद राज का भी मंदर बन रहा है तो क्या यह जातिवाद के लिए मंदर नहीं है अपीतु राम भक्तों की आस्ता के लिए मं सब्सक्राइब की तैयारियों को लेकर कॉंग्रेस की आठ जन्वरी को एहम बैठक होने जा रही है इस बैठक में पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ दिग्विजे सिंग सुरेश पचोरी अरुण यादो और कांती लाल भूरिया सही तमाम वरिष्ट नेता मौझूद रहेंगे इस बैठक में लोगसभा चुनाओ को लेकर प्रदेश इस्थर पर कुछ समीतिया गठित किये जाने के संबंद में चर्चा होगी बाचीत होगी प्रदेश कॉंग्रेस के अध्यक्ष जीतो पटवारी सभी जिला अध्यक्ष जिला प्रभारी सहित सभी मोर्चा संगठन को भी इस बैठक में बुलाया गया है वधान्सभा चुनाओ के सथ राखुल गाधी की यातरा को लेकर योजना बनाई जाएगी लोगसवा चुनाओं को लेकर प्रदेश तर पर चुनाओं से जुड़ी समीती के लिए इस बैठक में चर्चा होगी। इसके लिए राहुल गाधी की यात्रा के लिए भी समीतिया बनाई जाएंगी। इन सभी का नेने भी इसी बैठक में होगा। प्रदेश के नेताओं के बीच समन्वे के लिए भी समीती बनाई जा सकती है। आठ जन्वरी को होने वाली बड़ी बैठक से पहले एक एहम बैठक प्रदेश कॉंग्रेस कार्याले में होनी है। प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने वधानसबा चुनाओं में हारे हुए सभी उमीदवारों को इस बैठक में बुलाया है। इन सभी के साथ बैठक में लोगसबा चुनाओं के साथ ही राहुल गाधी की यात्रा को लेकर बाचीत होगी चड़ जाहोगी। राहुल गाधी की यात्रा ऐसे कई वधानसबा शेत्र से गुजरेगी जहां पर कॉंग्रेस हा तो वही दूसरी तरफ बीजेपी ने अपनी रणीती के हिसाब से प्लानिंग भी शुरू करती है। दरसल देश में इसी साल मई जून में लोगसबा चुनाओं होने की संभावना है। इसको ध्यान में रखकर बीजेपी ने अपनी योजनाओं का लाब हित ग्राहियों को दुलाने और उसका प्रचार प्रशाद शुरू कर दिया है। इसके लिए भाच्पा विक्सित भारत संकल्प यात्रा निकाल रही है। इस कैंपेन को लगाकर हित ग्राहियों के फॉर्म भराए जाएंगे। वहीं रत के माध्यम से केंद्र की योजणाओं की जानकारी दी लाब भी दिलाया जा रहा है। इसके लिए भाच्पा ने मंडल स्थर पर तयारी की है। हाल ही में भोपाल में अलग-अलग मोचों की बैठक कर उनको अलग-अलग जिम्मेदारी दी गई। केंद्र सरकार की आयुश्मान योजणा के तहत प्रदेश में तीन करोड साठ ल लोड कर बाकी भाच्पा के पास ही है। इस बार बीजेपी का लक्ष छिंदवाडा समित सभी लोगसवा सीर जीतने का है। इसलिए हाल ही में अलग-अलग मोचा युवा महिला समित सभी को लाभारती वोटरों तक पहुंचाने के लिए कहा गया है। इसके लिए उनको अल परागत वोटर नहीं है। मद्द प्रदेश बीजेपी के प्रदेश मंत्री रजनीश अगरवाल ने कहा कि विक्सित भारत संकल्प यात्रा हर शेत्र और गाउं तक पहुंच रही है। इसमें केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं का ना सिर्फ लाब दिया जा रहा है बलकि उससे उनको जागरुग भी किया जा रहा है। यहां डबल इंजिन की सरकार का पहला प्रयास है हित ग्राहियों को ढूट-ढूट कर उसका लाब दिला रही है। हमारे खाश्यों में फलाल के लिए इतना ही पकि तमाम खबरों के लिए देखते रही है कैपिटल टीव नमस्कार